हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्थी Laddu की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे हम खजूर और ड्राई फ्रूट से बनाकर तैयार करेंगे। ये Laddu बहुत ही ज़्यादा हेल्थी होते हैं और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कढ़ाई में हमने दो चम्मच घी लिया है। जब घी गर्म हो जाएगा तब ये आधा कप Dryfruits हैं। इसमें काजू, बादाम और पिस्ता सभी को हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। इन्हें लगातार चलाते हुए आप फ्राई करिए जिससे ये जले नहीं। ये देखिए, काजू पर हल्का सा गोल्डन कलर आने लगा है। Dryfruits बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं। इनको अब हम निकाल लेते हैं। ये कुछ किशमिश हैं। अब इनको हम फ्राई करेंगे। किशमिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, इसलिए हमने इन्हें काजू और बादाम के साथ फ्राई नहीं किया। आप इन्हें अलग से फ्राई करें। ये लीजिए, किशमिश भी हमारी फ्राई हो गई। इसको भी अब हम निकाल लेते हैं। ये खजूर हैं, इनके हमने बीज निकाल दिए हैं। ये देखिए, सारे खजूर के हमने बीज निकाल दिए हैं और ये थोड़े से चिपचिपे खजूर हैं। Laddu के लिए यही खजूर अच्छा होता है। जो कढ़ाई में घी बचा था उसमें हमने अपने खजूर डाल दिए हैं और इनको भी हम फ्राई करेंगे। थोड़ी देर में ही खजूर आपस में निपट जाएंगे। इन्हें आप अच्छे से चलाते हुए भून लीजिए। इनमें हम चीनी का यूज़ नहीं करेंगे, खजूर से ही हमारे Laddu बन जाएंगे। खजूर बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है, सर्दियों में इसे हमें ज़रूर खाना चाहिए। ये देखिए, खजूर आपस में ही निपटने लगा है। ये लड्डुओं को बाइंडिंग का काम करेगा। इसी तरह से दो तीन मिनट के लिए चलाते हुए खजूर को हम भून लेते हैं। इधर जो Dryfruits हमने फ्राई किए थे ये भी ठंडे हो गए। इन्हें हमने एक पॉलीथीन पे रख के बेलन से इस तरह से हम कूट लेंगे। सारे खजूर, सारे Dryfruits हमने देखिए इस तरह से कूट लिए हैं। इधर खजूर भी हमारा अच्छे से भुन चुका है। गैस की फ्लेम हमने बंद कर दी है।
किशमिश, इसको भी हम डाल देते हैं और अच्छे से ड्राई फ्रूट्स और खजूर सबको मिक्स करेंगे। बहुत आसानी से ये आपस में मिक्स हो जाते हैं और इसको ठंडा होने दीजिए। जब ये बहुत ही हल्का सा गर्म हो तब हम इसके Laddu बनाएंगे। जब आप इसे आसानी से छू सकें और इसके Laddu बना सकें। ये देखिए, इस समय ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, हल्का सा गुनगुना है। हाथों पर अच्छे से घी लगाएंगे। खजूर चिपकता है इसलिए आप हथेलियों में घी लगाइए, उसके बाद आसानी से Laddu बनाइए। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये Laddu बन जाते हैं और इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। एक Laddu बनकर तैयार हो गया। इसी तरह से हमने सारे Laddu बनाकर तैयार कर लिए। कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.